हेलो गाइस, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके YouTube channel flying shorthand zone में। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम रिजल्ट पे कट ऑफ क्या रह सकती है UPSC EPFO PERSONAL ASSISTANT की, जो 7 जुलाई को हुई थी, और क्या उसके आंसर क्या आएगी। देखिए, बार-बार बहुत से चैनलों पे ये चलाया जा रहा है, बहुत से आप आर्टिकल्स देख रहे होंगे कि आंसर की तब आएगी, अब आएगी, तब आएगी। तो देखिए, मोस्ट ऑफ द केसेस में यूपीएससी आंसर की रिलीज़ नहीं करता जो ऑफलाइन एग्ज़ाम कराता है। तो इसमें भी उम्मीद है कि कोई आंसर की आपकी नहीं आने वाली है, आपका सीधा रिजल्ट आएगा। रिजल्ट आपका कब आएगा? 15 अगस्त से पहले पूरी उम्मीद है आपके रिजल्ट आने की। देखिए, वीडियो पूरी देखिएगा क्योंकि आ, मैंने इस वीडियो में कोई अलग से कोई पीडीएफ या कुछ नहीं निकाला है, ये सिर्फ एडवर्टीज़मेंट की एक कॉपी है, उसके आधार पर मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा जो भी आपकी skill test से रिलेटेड होगी और कट ऑफ क्या जा सकती है फाइनल में बताऊंगा। देखिए, 2-3 साल पहले UPSC EPFO का असिस्टेंट का एग्ज़ाम हुआ था। उस असिस्टेंट का एग्ज़ाम की जो कट ऑफ थी जनरल कैटेगरी की 92 पॉइंट समथिंग गई थी। आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं प्रीवियस ईयर की कट ऑफ में 92 की कट ऑफ के बाद उसका टायर 2 होना था, यानी सेकंड पेपर होना था। लेकिन उसका सेकंड पेपर और यहाँ skill test 120 वर्ड पर मिनट में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। इसलिए क्योंकि 120 की शॉर्ट हैंड आते हुए, एक स्किल आते हुए कैंडिडेट्स को भी परेशान करती है, उसे भी फेल कर सकती है, क्योंकि अनसीन पैसेज डिपेंड करता है कि वो कौन सा पूछता है। अगर उसने ज़रा सा भी कोई टफ पूछ लिया तो आप समझिए एक वर्ड छूटने के बाद स्पीड का क्या होता है 120 के रिदम में। तो बहुत टफ है सेकंड फेज जो स्टेनो या PERSONAL ASSISTANT का होने वाला है। उस वाले में रिटन टेस्ट था, यानी कि इतना मैं टफ उसे भी मानूंगा क्योंकि यूपीएससी पेपर बना रहा है तो डेफिनेटली टफ होगा टायर 2 भी, जब टायर 1 इतना टफ था तो, तो टायर 2 भी होगा, ठीक है। तो 90 कट ऑफ गई थी, 92 प्लस 300 नंबर का पेपर था उस समय भी, और यहाँ पर भी फिलहाल सेम क्राइटेरिया है, 300 नंबर का पेपर है। कट ऑफ कितनी जाएगी बाद में बताऊंगा। देखिए, दूसरी चीज़, इस एग्ज़ाम में कैंडिडेट्स 25 से 30 हज़ार या ज़्यादा से ज़्यादा 40 हज़ार लोगों ने ही अप, लोग ही अपीयर हुए। 1 लाख समथिंग फॉर्म भरे गए, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ इससे पहली वीडियो में भी और अपनी एक ओरिजिनल वीडियो में भी, जिसमें मैंने आरटीआई भी लगाई है, कॉपी लगाई है, ठीक है, आप लोगों को दिखाया है। तो 1 लाख में से अगर 20-30 हज़ार बच्चे देते हैं पेपर या 40 हज़ार भी, और वैकेंसी है 300 के आसपास, ठीक है, 350 आप लमसम मान लीजिए, क्योंकि हो सकता है ऊपर नीचे 10-12 वैकेंसी हो जाए। वैसे आमतौर पर वैकेंसी नहीं बढ़ती जब भी यूपीएससी में कोई एडवर्टीज़मेंट आती है, लेकिन कभी-कभी बढ़ा भी देता है यूपीएससी यूपीएससी का जो मेन एग्ज़ाम है उसमें भी कई बार देखा गया है कि वैकेंसी बढ़ जाती है। तो वैकेंसी साढ़े तीन सौ के अगर हम तर्ज पे चलते हैं, ssc आमतौर पर ग्रेड सी में जहां हंड्रेड की स्पीड होती है वहां वो तकरीबन चार पाँच हज़ार बच्चे बुला लेता है सिर्फ सौ या डेढ़ सौ वैकेंसी पर। ठीक है, सिर्फ सौ या डेढ़ सौ वैकेंसी पर वो चार पाँच हज़ार बच्चे बुला लेता है। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए अगर डेढ़ सौ वैकेंसी पे वो चार पाँच हज़ार बुला रहा है, ठीक है, यानी कि एक तरीके से आप मान के चलिए तीस गुना, लगभग तीस गुना बच्चे वो बुला रहा है, क्योंकि उसे पता है कि हंड्रेड की स्पीड पास करना इतना आसान नहीं है। लेकिन ssc कई बार स्किल टेस्ट आसान दे देता है तो बच्चे पास भी हो जाते हैं, आपने देखा होगा। लेकिन कितने होते हैं, दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ, इससे ज़्यादा नहीं पास होते। तो उतने सौ डेढ़ सौ वैकेंसी में दो सौ तीन सौ वैकेंसी बच्चे पास हो रहे हैं स्किल टेस्ट में। जब स्किल टेस्ट आसान आ रहा है ग्रेड सी में हंड्रेड वर्ड की स्पीड में, यहाँ पर स्पीड है एक सौ बीस, तब आप सोचिए कितना कंपटीशन होगा। तो उसके हिसाब से मेरा मानना है कि तीस हज़ार चालीस हज़ार बच्चे जितने भी जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है उनमें से थर्टी टाइम्स जो वैकेंसी है उनके उतने बच्चे बुलाए जाएंगे। और यूपीएससी अच्छे से जानता है कि स्किल टेस्ट एक सौ बीस का आसान नहीं रहने वाला। ठीक है, आसान स्किल टेस्ट होगी, मैं इसकी गारंटी देता हूँ। क्यों देता हूँ? क्योंकि मैंने यूपीएससी के आप साइट पे जाइएगा, जो डिपार्टमेंटल एग्जाम्स होते हैं पीएस लेवल के अड़तालीस सौ ग्रेड पे के, उसकी डिक्टेशंस ऑलरेडी अपलोडेड है। बहुत आसान डिक्टेशन आती है, पार्लियामेंट्री आती है, लेकिन जिसकी स्पीड एक सौ बीस नहीं है वो उसे भी नहीं लिख सकता। ये डेफिनेटली एकदम राइट बात है। जिसको बुरी लगे, जिसको आ, ये लगे कि मैं डिमोटिवेट कर रहा हूँ, तो सीधी सी बात है, एक सौ बीस की स्पीड लाना विद इन ए वन ईयर ये इम्पॉसिबल है, सीधी सी बात। दूसरी चीज़ अब इसमें आती है एरर परसेंटेज की। देखिए मैं यहाँ पर एक सौ बीस की स्पीड इसमें लिखी है, एरर कितनी माफ़ होगी ये नहीं लिखी। एरर का जो स्टैंडर्ड है वो आमतौर पर सात और दस का चलता है। दस परसेंट भी कई एग्जाम्स में दिए जाते हैं, तो अगर दस परसेंट भी देता है यूपीएससी, बहुत टफ होगा एक सौ बीस में पास होना। ठीक है, और हम जानते हैं एक कॉमा या जो एसेंशियल कॉमाज हैं या कुछ स्पेलिंग्स जो कैपिटल आनी है हमने शॉर्ट कर दी, तो हर चीज़ की गलतियां हैं इसमें। ठीक है, हालांकि कुछ चीज़ों की गलतियां नहीं होती, पैरा वगैरह की गलतियां नहीं होती, कई जगह फुल स्टॉप्स की गलतियां नहीं होती, लेकिन आप इनिशियल वर्ड बनाएंगे तो कैपिटल होगा, अगर फुल स्टॉप आपने मिस कर दिया तो वो भी आप मिस करेंगे। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो उस हिसाब से मुझे लगता है साढ़े तीन सौ बच्चों में थर्टी टाइम्स यानी कि तकरीबन साढ़े आठ नौ हज़ार बच्चे स्किल टेस्ट यानी कि सेकेंड टायर के लिए बुलाए जाएंगे, मेरा मानना है। और उसके बाद फिर आपका जो है फाइनल मेरिट बनेगा रिटर्न के बेस पर। तो उस हिसाब से मुझे लगता है साढ़े आठ नौ हज़ार बच्चे बुलाए जाएंगे। तीस पैंतीस हज़ार बच्चों ने एग्ज़ाम दिया है, तो मेरे हिसाब से पेपर भी मॉडरेट टू टफ था। मैं बहुत आसान नहीं कहूँगा और बहुत ही ज़्यादा टफ नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ मॉडरेट था ओवरऑल कह दूँ, और अगर वैसे कहूँ तो टफ भी था। तो मेरे हिसाब से जो कट ऑफ है, देखिए मैं आपको साफ-साफ बता रहा हूँ, कट ऑफ अनरिजर्व कैटेगरी की 90 के आसपास अगर आपके नंबर बन रहे हैं, आप तैयारी में लग जाइए। मुझे लगता है कि असिस्टेंट का जो एग्ज़ाम 92 गया था प्रीवियस ईयर में, उसी को उसी के आसपास फॉलो करेगा और 90 के आसपास जो है आपकी जनरल कैटेगरी की कट ऑफ जाने वाली है। और 80, 85 या 75 इस रेंज में आपकी जितनी भी रिजर्व कैटेगरीज हैं, आप ईडब्ल्यूएस ले लीजिए, आप एस सी एस टी ले लीजिए या ओबीसी ले लीजिए, नॉन क्रीमी लेयर, उनकी सभी की जो कट ऑफ है वो 70 टू 85 के आसपास रहने वाली है। तो मेरा मानना ये है, बाकी आप लोगों का जैसा भी रिव्यू रहे, रहेगा आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपके रिज़ल्ट मुझे एस्टिमेटेड है कि 15 अगस्त से पहले आपके आ जाएंगे और स्किल टेस्ट की जो डेट है वो आपकी तकरीबन अक्टूबर में 18-19 के आसपास या फिर फिर वो खींच के फिर नवंबर या दिसंबर में जाएगी। तो अक्टूबर में चांसेस हैं अगर आपका रिजल्ट 15 अगस्त से पहले आता है तो, क्योंकि डीएफ के फॉर्म भी भराए जाएंगे, उसमें 15-20 दिन आपको दिए भी जाएंगे, उसके बाद जाकर आपका ADMIT CARD जो होगा वो इशू होगा, फिर वेन्यू और आपका डेट डिसाइड होगा यूपीएससी से, तो उसमें आपका अक्टूबर तक टाइम जा सकता है और हो सकता है नवंबर दिसंबर भी हो। यानी इस साल के आखिरी तक आपका skill test करा लिया जाएगा और ज्वाइनिंग भी आपको बहुत फास्ट तरीके से मिल जाएगी। सो गाइज, अगर ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो, लाइक और शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you so much.